पर्यार्थ मात्रा में दे रही है जितना इनका डिमान जाता है उतना डिमान देची है केंद्र सरकार की ही जागरुकता है क्योंकि पहले यूरिया का अद्योगी को प्योग भी होता था लेकिन नीम कोटिंग होने की वज़ा से वो अद्योगी दूरुपियोग रुक गया प्रमाणिक बीज नहीं मिल रहा है आप कल्पना कीजिए कि पांगरेस के एक नेता का जो सुसाइटी जो समनांता परलल अगल बगल में कुछ प्रमाणिक बीज जो हाइबिड जिसको बोलते हैं अपन वो बिचवाया जा रहा है और जो भीज निगम है चत्रीकर सरकार का वो तो लगता है ऐसा कि बतलब फेल हो गया कहीं पर भी किसी किस्तान के कोई प्रमाणिक बीज नहीं मिल रहा है